हालो फ्रेंड्स बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में इस वीडियो क्लास में हम डिसकस करेंगे न्यू प्रटन कोश्चन्स आईवी पेस्पी एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट रहेंगे आईवी पेस्पीयो का एक्जाम अक्टूबर मन्त में होने बला है और इसमें नए पेटन के questions काफी पूछे जा रहे हैं, काफी variation आ रहा है English section में. और English section को successfully करने के लिए जरूरी है कि सारे questions को आप logic के साथ करें और trick के साथ करें. सारे video classes में मैं already tricks आपको बता चुका हूँ कि किस तरीके से logic को apply करना है, और किस तरीके से lengthy और tricky questions को within seconds आपको करना है. देखिए officially आपको 40 second का time मिलता है banking exam में, लेकिन मैं आपको बताऊँगा किस तरीके से 4 या 5 second में एक lengthy question को आप solve कर सकते हैं, और वो भी पूरी accuracy के साथ. और इस तरीके से इन questions को यदि आप करते हैं, तो निश्यत रूप से आप English में बहुत ही अच्छा score आप कर सकते हैं. ठीक है, तो चलिए देखते हैं इस video class को. देखिए, ये single filler का question है, और इस video class में मैं single filler, double filler और paragraph filler. ये 3-4 तरह का type इस में मैं बताऊँगा, तो इस पूरे वीडियो को आप ध्धान से सुनिए सारी चीज़ें, मैं किस तरीके से समझाता हूँ आपको. देखिए, पार्टीज एंड सिविल सोसाइटी ग्रॉप्स हैव आर्ग्यूड देदा बिल प्रोवाइट्स टू हिंदू who have migrated from बंग्लादेश पोस्ट नाइन्टी सेबिंटी वॉन इसमें इस सेंटेंस में देखिए हम क्या कह रहे हैं इस सेंटेंस में हम ये कह रहे हैं एक बिल की बात कर रहे हैं हमें ये तो पता ही है कि बिल क्या होता है तो bill basically होता क्या है एक temporary proposal होता है तो bill provides अब यहाँ पर जो answer आएगा वो क्या आएगा बिल जिस चीज को provide करता है वो चीज यहाँ पर आएगी वो noun यहाँ पर आएगा ठीक है आप देखे two Hindus who have migrated from Bangladesh post 1971 1971 के बाद जो लोग जो हिंदू Hindus who have migrated from Bangladesh मतलब इंडिया में जो हिंदू Bangladesh से migrate होके आए हैं उसके बारे में इस bill में बात हो रही है और bill क्या provide करता है देखिए bill किसी भी चीज को bill एक proposal होता है और उसके उपर जब जब parliament approval दे देता है और president approval दे देता है तो वो एक law बन जाता है और बिल किस चीज को provide करता है बिल जो जो आपका proposal है उसको legal बना देता है उसको legitimate बना देता है तो बिल का केवल एक ही काम होता है कि legitimacy provide करना इसके लाबा सारे words यहाँ पर inappropriate है तो यहाँ पर सही answer होगा आपका legitimacy I hope you understand this question ठीक है इस तरीके से इन questions को करना है इस trick से आपको apply करना है इन questions को यह basically trick नहीं है यह सही तरीका है questions को solve करने का banking exam में और इस तरीके से आप अगर करते हैं तो चार या पांस second में एक question को आप solve कर सकते हैं यह चीज मैं काफी सारे video classes में मैं अलड़ी बता चुका हूँ लेकिन उसके बाबजूद फिर से मैं repeat कर रहा हूँ यहाँ पर अब देखे एक sentence यह है इन आसाम वेर illegal migration in fact as well as in अब देखे यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं इन आसाम वेर illegal migration सभी को पता है कि illegal migration हो रहा है असाम में ठीक है बहार से बग्दादिश कुछ लोग illegally migrate करके आ रहे हैं इंडिया में तो यहाँ पर क्या लिखा है वेर illegal migration in fact as well as in देखे इस लाइन को यह आप समझे है तो आप का अंसाम निकल क्या जागा in fact मतलब बास्तब में भी और किसी और चीज में भी और वो चीज क्या हो सकती है ठीक है एक तो चीज होती है reality और एक होता है एक होता है आपका exaggeration exaggeration का मतलब होता है कि कोई चीज standard से बहुत जादा है या बहुत कम है तो reality देखे यहाँ पर दिया है in fact और यहाँ पर दिया है as well as मतलब fact में भी और exaggeration में भी ठीक है तो इस as well as as well as क्या है यहाँ पर एक keyword है इस keyword से आप answer निकाल सकते हैं तो एक होता है in fact मतलब बास्तब में और एक होता है in exaggeration मतलब unreal जो facts होते हैं तो exaggeration ही यहाँ पर आ सकता है ठीक है अब देखिए यहाँ पर हम में बताता हूँ आपको यहाँ पर क्या आएगा second जो option है political क्या है political एक adjective है तो यहाँ पर आपको noun चाहिए अब noun देखिए इसमें noun cable और cable landscape में है ठीक है तो यहाँ पर यह चीज confirm हो गई कि यह option तो सही है लेकिन इसके साथ यह option भी सही है त को कि इसका answer cable five ही हो सकता है अब देखिए मैंने इस question का answer जो निकाला वो maximum चारिया पांस second लगे होंगे चारिया पांस second भी नहीं लगेंगे मैंने इस पूरे sentence को नहीं पढ़ा यहाँ से यहां तक मैंने नहीं पढ़ा नहीं मैं इनके words को जानता हूँ defined, political, hearing, meeting, क्या होता है amendment क्या होता है, citizenship क्या होता है, charge क्या होता है, inevitably क्या होता है, suppose एक example के लिए बात करें कि I don't know these words, ठीक है उसके बाबजूद भी मैंने आपका सही answer निकालके रग दिया, तो student के साथ क्या होता है, student यह सोचता है कि हमें सारे word meaning आने चाहिए, हमें सारे paragraph का meaning समझ में आना क्या है, क्योंकि examiner just check करना चाहता है कि आपके अंदर English का sense है के नहीं, English को आप समझ पाते हैं के नहीं, ठीक है, अब देखे, यहाँ पर कितना यह tricky question लग रहा है, इसको देखने में, देखने में कोई student होगा, जो normal student होगा, जिसकी English यादा अची नहीं होगी, वो डर जाए नहीं है, आपको simple logic apply करना है और उसका answer आप निकाल सकते हैं, ठीक है, इसमें भी मैंने इसी तरीके से जो last question हमने देखा था, इसमें भी मैंने इसी तरीके से आपको logic बताया कि इस तरीके से question को solve करना है, यहाँ पर मैंने बताया कि बिल का काम होता है किसी चीज को legalize करना, ठीक है, लेजिटिमेंसी यहाँ पर एकदम suitable choice होगी, यहाँ पर भी मैंने logic से बताया, आप देखिए, इसमें मैं बताता हूँ आपको, Clearly the bill is seen by detector to be breaking the general on the NRC, देखिए यदि आप reading करते हैं, तो NRC के बारे में आपको पता होगा, NRC है National Register of Citizens, यह असमें है, असमें यह government मैं बनाया है, Clearly the bill is seen by detector, detector मतलब जो oppose कर रहे हैं उस चीश को, to be breaking the general, मतलब बिल को ऐसे देखा जा रहा है, detector के द्वारा, बिल को ऐसे देखा जा रहा है, कि वो किसी चीश को break कर रहे हैं, अब किस चीश को break करेंगे, यदि कोई agreement बना हुआ है, यदि कोई सहमती बनी हुई है, किसी particular topic पे, सपोज NRC पे एक सहमती बनी हुई है, तो उस चीश को, बिल जो है, वो break कर रहा है, मतलब बिल सही काम नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर agreements related एक word आना चाहिए, और agreements related जो word है, वो है consensus, तो यहाँ पर consensus ही सही answer हो चकता है, मैंने इस पूरे sentence को नहीं पढ़ा, और सही answer मैंने निक यह कितना आसान आपके लिए English language हो सकती है, बसरते आप सही strategy follow करें और सही तरीके से questions को करें, आप देखें यह question है, यह अलग type का question है, इसमें क्या है, कि यहाँ एक word आएगा, हाँ, यह double flurry है, अलग तरीका नहीं है, यह double flurry है, यहाँ पढ़ते हैं, besides the, यहाँ पर एक noun actually हो objections, अब देखें, यहाँ पर मैंने keyword देखा, there, अब there किसके लिए आता है, there आता है, human beings के लिए, मतलब यहाँ पर आपको plural noun चाहिए, और plural noun वो ऐसी होनी चाहिए, जो लोगों से related हो, सबज में आया आपको, besides मतलब इसके अलाबा, ठीक है, although some of their objections, some of their objections, मतलब उनके कुछ objections, तो किल लोगों के objections, यहाँ पर देखें, some of their objections, objections का, objections raise करने का काम कौन करता है, people करते हैं, तो people's related एक word यहाँ पर चाहिए, और people's related जो word है, वो है, detractor, detector मतलब आपोजीशन में जो होते हैं, जो oppose करते हैं किसी सीच को, अब देखें, detour, detour people नहीं है, avoid people नहीं है, minor people नहीं ह तो detector के objections हो सकते हैं, minor, avoid और detour के objections नहीं होंगे, तो इसलिए यहाँ पर सही answer होगा, four, और जब first option आप sure है, कि first option सही होगा, तो second option जो है, वो अपने आप सही हो जाएगा, यहाँ पर देखें, native chauvinism, native chauvinism मतलब patriotism की बात हो रही है, यहाँ पर जो की सही है, यहाँ पर, I hope this is clear, इस तरीके से इन questions को आपको करना है, पूरी accuracy के साथ इन questions को आप कर सकते हैं, ठीक है, डीटेक्टर का मतलब a person who disparage someone or something, जो किसी चीज को disparage करता है, हसी उडाता है, उसको हम बोते हैं, detector, ठीक है, शौविनिजम होता है, exaggerated और aggressive patriotism, चले आगे देखते हैं, the center needs to apply much more thought before pushing the bill for its, for its awesome and for its larger religious assumptions, इस sentence का मतलब है कि center को, इस bill को apply करने से पहले काफी सोच बिचार की जरूवत है, काफी सोच बिचार की जरूवत क्यों है, क्योंकि इसको हो सकता है, कुछ ऐसी चीज़ां face करनी पड़ रही हो, जो जो लोगों को पसंद नहीं आ रही हो, in awesome and for its larger religious assumptions, तो यह नहां पर objections related एक word चाहिए, और objections related word है, इसमें contradictions, और इसमें answer होगा आपका contradiction, ठीक है, निगलेक नहीं होगा, overpass कलाता है, wholesomeness, यदि आप reading करते हैं, regular basis पे आप यदि reading करते हैं, English section की, तो English section आपके लिए बहुत आसान हो सकता है, चले, question number 6 देखते हैं, the recent thaw in relationship between Pyongyang and Washington has been aided by attempts by both North and South Korea to restore normalcy on the divided peninsula, beginning with, देखे, अब suppose एक layman student है, इस question को solve करता है, उसको कुछ नहीं आता है, अब मैं आपको बताऊँगा कि without knowing the meaning, without knowing the paragraph, किस तरीके से आप इसका answer निकाल सकते हैं, देखे, the recent thaw, इसका मतलब आपको नहीं पता, in recent between Pyongyang, योंग, ये तो हमें पता है कि ये क किसी कंट्री की राजधानी है, and washing a turn, हमें ये भी पता है, ये किसी कंट्री की राजधानी है, has been aided by, aided देखे, एक positive word होता है, किसी चीज़ को support करना, aided by attempts by both North and South Korea to restore normalcy, देखे, restore normalcy मतलब normalcy को बापिस लाना, normalcy को हम बापिस कैसे ला सकते हैं, यदि दो लोगों के खराब हैं, तो हम normalcy को बापिस कैसे ला सकते हैं, हम cordiality का सहारा लेके normalcy को बापिस ला सकते हैं, cordiality का मतलब होता है, politeness, या दो लोगों में जो अच्छे संबंद होते हैं, ठीक है, beginning with cordiality, अब देखिए, मैंने पूरा paragraph नहीं पड़ा, और नहीं मुझे इसका मतलब पता है, ना ही मुझे ये पता कि Washington कहां पर है, पियोंगयों कहां पर है, किस की राजधानी है, और मैंने बिल्कुल सही answer इसका निकाला logic से, और वो भी 4-5 सेकिंड के अंदर, so that is how you have to approach the English questions, ठीक है, ये एक सही तरीका है English question को कम से कम time में पूरी accuracy के साथ solve करने का, I hope you are understanding this explanation, तरीकों को अपनाते हैं, तो 30 पर से minimum 20-22 नंबर आप आसानी से ला सकते हैं, और यदि ये तरीका आप नहीं अपनाते हैं, पूरा question पढ़ते हैं, और तो तो बहुत मुश्किल होगा आपके लिए, 4 या 5 या 3-4 नंबर आप आएंगे, सेदा आपके नंबर नहीं आ सकते है देखे इस question को फिर से पढ़ते हैं, tension between the two countries had risen to an all-time high over the winter and Pyong-Yong series of nuclear and missile test, अब यहां पर देखे, nuclear दिया है, यहां पर दिया है missile, मतलब यहां पर missile को हम बता रहे हैं कि वो missile कैसी है, nuclear missile है, लेकिन उसका एक type हमें और बताना है, क्योंकि ये end से जोड़ा हुआ है, सबज़ में आया आए आपको, मिसाइल, missile का हम type बता रहा हैं कि nuclear missile की हम बात कर रहा हैं, लेकिन वो missile एक तरह की और है, एक तरह की और है, तो वो missile कैसी हो सकती है, decency missile तो होगी नहीं, against missile होगी नहीं, comfort missile होगी नहीं, blink missile होगी नहीं, intercontinental missiles होती है, जो दो continent کے बीच में काम करत और मैं श्यूर हूँ किसका answer क्योंकि missile जो है वो nuclear हो सकती है इंटर कॉंटिनेंटल हो सकती है वो decency against comfort नहीं हो सकती ठीक है और पहला जब option शही है तो दूसरा option automatically सही हो जाएगा ऐसा नहीं हो सकता कि पहला option सही है और दूसरा option कलत है यदि पहला option सही है तो दूसरा option भी अपने आप ही सही होगा इसने दूसरे option को आपको examine करने की ज़रुवत नहीं है तो इसका answer होगा 4 इस तरीके से इन questions को आपको करना है चलिए next देखते हैं इट हैस और सीज़ड फर्दर nuclear and missile test whether Mr. Kim will agree to a freeze on the North nuclear program is however still in the realm of देखे इसको एक बार परते हैं इसको एक बार परते हैं तो whether Mr. Kim will agree to a freeze on the North nuclear program मतलब क्या Mr. Kim Mr. Kim के बारे में आपने सुना होगा North Korea के head है तो whether Mr. Kim will agree to a freeze on the North North Korea nuclear program North का मतलब है North Korea nuclear program है North Korea का जो nuclear program है is however still in the realm of यहाँ पर एक ऐसा वर्ड चाहिए जो doubt के equivalent हो क्योंकि यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि Mr. Kim की जो policy है North nuclear program के बारे में तीक है उसके बारे पता नहीं है कि वो कैसी हो सकती है कि वो उस पर freeze लगाएंगे या नहीं लगाएंगे ठीक है यह चीज doubtful है तो यहाँ पर doubtful का equivalent word चाहिए और doubtful का equivalent word है speculation यहाँ पर आंसर होगा आपका 4 that is speculation अगे बढ़ते हैं question 8 हो गया question 9 देखते है an ammunition lorry with a roar ठीक है दो अलग लग इसमें एक ऐसा word चाहिए जो दोनों sentences में fit हो जाए the first British atomic device was यहाँ पर आएगा देखिए atomic device जो होती है वो क्या करती है atomic device जो होती है वो explode करती है ठीक है तो exploded actually होगा यह और an ammunition lorry एक ऐसी lorry जिसमें ammunition ammunition मतलब जो armies में use होता है गोला बारूद जिसको बोलते हैं उसको हम बोलते हैं ammunition ammunition lorry with a roar roar क्या होता है एक बहुत तेज आवाज होती है बहुत तेज आवाज कब आएगी जब explosion होगा ठीक है तो इसलिए सही answer होगा इसमें exploded इस तरीके से इन questions को करना है question number 10 देखते हैं the state came into the of the Hesterland family state क्या होता है संपत्ती होता है state जिसे Hindu jajajad होती है उसका हम state बोलते है came into the तो यहां पर क्या लगा सकते है यहां पर हम देखते है she had taken take के साथ कॐं सा वर्ड जा सकता है take of के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है take of ke साथ एक ही वर्ड जा सकता है और वो है possession किसी चीज का अधिकार कोश्चन एलेविन देखते हैं ही इशूड टू दा शेडिफ ठीक है इसके बाद आगे देखते हैं फिर प्रिजनर डिसॉवेज एन ही विल बी पनिश्ट तो यहाँ पर क्या आएगा यहाँ प्रिजनर किसी चीज को डिसॉवे करता है तो उसको पनिश किया जाएगा तो इस इसके बाद आगे नहीं आएंगे और यहाँ पर ही इशूड इंस्ट्रक्शन टू जाएगा तो उसे साबसे भी यह सही है तो सेकेंड यहाँ पर आपका सही आंसर होगा 12 कुशन दिखते हैं तो 15 पीपूल अरेस्टेड वर इस्टिल इन पुलिस जिन 15 लोगों को अरेस्ट किया गया था वो पुलिस में थे अब यहाँ पर एक ऐसा वर्ड चाहिए जो पुलिस के साथ कनेक्ट हो जाए पुलिस के साथ कौन सा वर्ड कनेक्ट हो सकता है या तो कस कस्टेडी इसमें दिया नहीं है लेकिन कस्टेडी का एक्क्यूब्रेंट जो है वह है डिटेंशन तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डिटेंशन को कुशन नमबर 13 देखते हैं दा सॉफ्ट कलर्स आफ दा नौर्थ इंब्रियन आफ यहां पर आपको यहां पर आपको एक नाउन चाहिए इस चीज का नाउन की यहां पर बात कर रहे हैं और नाउन जो है वो इसमें है देखे एस्ट से कोई चीज रिलेटेड है मतलब किसी चीज़ का हम direction नो यहांपर बता रहा है तो यहांपर आपको एक noun चाहिए उस noun का ये उस noun से ये चीज रिलेटेड है तो यहांपर आपका सही answer होगा क्योंकि noun इसमें जो है वो capable landscape है तो यहाँ पर यह दो लेंडिसकेप आप रखेंगे The Landiscape of East Norfolk Norfolk नॉजट फार किसी कंटरी का किसी सिटी का नाम है उसका हम लेंडिसकेप की बात कर रहे हैं यहाँ पर मतलब उसके जो फीचर से हैं ठीक है? The Landiscape of East Norfolk यहां पर भी यह सही हो जाएगा, the soft colors of the northern brian landscape, land landscape मतलब उसके physical features, तो यहां पर answer होगा first, आप देखें यह कितनों लंबा question है, और यहां पर आपको क्या करना है, कि यह एक sentence दिया है पूरा, और यहां पर यह खाली स्थान है, इस खाली स्थान में, इस blank में, इन पाचों में से क तो इसको करने के लिए आपको पूरे sentence को नहीं पढ़ना है, केवल इस last वाले sentence को पढ़ना है, और इसके according logic इसमें लगाना है, इसका अपना है, इसका अइन प्रोटेक्शन के लिए कोई policy नहीं है इंडिया में, इसका अधार का डेटेल है, पेन काट का डेटेल है, के पास रहता है और सभी कंपनीज के पास हमारे डिटेल रहता है लेकिन उस देटा का मिस्यूज ना हो इस तरह की कोई पॉलिसी इंडिया में नहीं है और यह हमारे लिए बहुत चिंता का कालन है तो इसलिए यहां पर अब देखते हैं क्या सकता है यहां से एक सेंस बन रहा है क्योंकि इस सेंटेंस में यह बोला जा रहा है कि एक चिंता का कालन है देटा का कोई सेंस में यह एक चिंता का कारण है और यहां पर हम बोल हैं यह जानते कि किस सेंस में पर परपर्स में के लिए उनका डाटा यूस किया जा रहा है तो यहां पर थर्ड जो ऑप्षन है यहां पर एक सैंस बनता है ठीका इसका थीचिघे शौने जामसे पढ़ेंगे तो यहां पर एकड़ फित वो सकता है यह त्वतीं सैंटेंस यह जो टीन लाइन यहां पर लिखिए इसका यहां पर यही सेंटेंस इसमें फिट रहेगा अब देखें यहां पर हम देखते हैं यह किस बारे में हैं ते इंटेंसिटी ओफ कंप्टिशन है इस इंट्री और रिलाइंस जियो फांड़ेट बाइट बाइद डी पॉकेटेड विलेनर मिकेश उम्बानी इसमें हम यह बोल बैटलिंग फ्यूरियस ली तुटेक्ट देट अब टर्फ एंट विट टेरिफ एक्षन पुमेच दर नीजिए अप्रोच टुप्राइस वोईस एंडेट इसमें यह बोला जा रहा है कि जियो के आने के बाद बाकी सारे जो कंप्टिटर आप डर गए हैं और उनका अपने नेट्वर कॉल्स इस ओंडेट टू देर वोस मतलब ऑपरेटर्स ने बोला है कि अपनी अपनी फीज जो है वह आधी करो ठीक है दा टेलिकॉम रेगुलेटर सेप्टेमर डिसीजिएं टू मोर देन हाफ दा फीज एट ऑपरेटर पे ऑन क्रॉस नेट्वर कॉल्स हैस ओंड टू देर वोस मतलब जो टेलिकॉम उपरेटर है उनकी तरफ से भी बहुत प्रब्लम आ रही है और इस चीज ने उनकी चिंताएं और ज्यादा बढ़ा दी है ठीक है टू देर वोस रिजल्टेंग इन स्टीप एंड कंटीविंग इरोजन इन एवरेज रिवेन्यू पर यूजर एंड मार्जिन बतला उनका जो पर यूजर रिवेन्यू है वो मार्जिन है वो कम होता जा रहा है दूसरे जो कम्प्टिटर है क्यों को प्राइस बहुत कम करनी पड़ रही हैं तो यहां पर अब क्या आ सकता है यहां पर हम बोल सकते हैं विद अबाउट 430 मिलियन सब्सक्राइबर्स बोड़ा फॉन आइडिया वुड वोल्ट पास्ट भार्थी एयर टेल करेंट इंडिया कस्टमर तीक है तो अब देखते हैं क्या आ सकता है यहां पर हम बात कर रहे हैं बोड़ा फॉन आइडिया की तो यहां पर देखे यह वाला सेंटेंस आ सकता है बोड़ा फॉन आइडिया लिमिटेट एस दा न्यू बिजनेस विल बी कॉल आउट तो भी हैपी विद दा वे नहीं यह नहीं आएगा यहां पर आ सकता है देखे यहां पर भी हम बोड़ा फॉन आइडिया की बात की है कि बोड़ा फॉन आइडिया जो है प्रेशर आ रहा है उनके उपर और यहां पर देखिए तो यहां पर एक्चुली यही सेंटेंस आ सकता है क्योंकि इसमें भी हमने बोड़ा फॉन आइडिया की बात की है बाक्षी सारे सेंटेंस में यह चीज नहीं है यहां पर आंसर होगा आपका फॉस्ट यह जो कोश्चन मैंने लिया है यह मेंस एक्जाम का कोश्चन है से 20 नंबर 30 मैं से आपके आने ही चाहिए और इसी तरीके से आपके मेंस एक्जाम में 35 मैं से 12 अपके बिल्कुल सही-सही होने चाहिए तब आप सेलेक्षन के लिए एक्सपेक्ट कर सकते हैं ठीक है तो हलाकि इस video class में मैं थोड़ा सा तेजी से पढ़ाया है थोड़ा सा speed के साथ पढ़ाया है लेकिन that is how you should try to tackle these kind of questions. इसी तरीके से आपको करना है questions को, question सामने आया, आपने logic लगाया और उसका answer लगाया, ठीक है, question सामने आया, logic लगाया और answer लगाया, बस maximum 4 या 5 second से ज ज्यादा लग रहा है, तो इसका मतलब है कि आपको और ज्यादा practice करने की जरूरत है, तो इस video class में इतना ही, आपको कोई feedback देना चाहते हैं, तो email id और whatsapp number पर आपको अपना feedback दे सकते हैं, इस video class में इतना ही, अब मैं आप से बिलूँगा, next video class में, thank you.